Welcome all. Welcome to Muft Study. This is the video for class 8th ICSE syllabus, My Book of History and Civics by Manju Bhashini. आज हम इसका चैप्टर नंबर सिक्स कवर करेंगे, British policies and their impact. अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें, और अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लग रही हो तो हमारी वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। मैंने ये टॉपिक ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, लेकिन वो बुक का नाम था आपका effective history and civics by Beta publication. ये बुक आपकी बाय मंजू भसीनी है और माई हिस्ट्री एंड सिविक्स करके है बुक का नाम। तो टॉपिक बेसिकली वही है, लेकिन आप चाहे तो वो वीडियो भी देख सकते हैं। उस वीडियो में भी मैंने इन्हीं सब पॉलिसीज़ के बारे में डिस्कस किया था। तो आज हम लोग देखते हैं इस बुक में क्या-क्या पॉलिसीज़ के बारे में बात होती है। तो लेट्स स्टार्ट करते हैं अपना चैप्टर आज, British policies and their impact. Let's explore. The British came as a trader to the Indian subcontinent and the establishment of the East India Company aimed at greater profit through trades. हम सब जानते हैं कि ब्रिटिशर्स यहाँ पे आए क्यों थे? बेसिकली ट्रेड करने आए थे। उनका मेन मकसद क्या था कि वो ट्रेडर की तरह आए थे और उन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी की स्टैब्लिशमेंट करी और उनका मेन मकसद ये था कि यहाँ पे ट्रेड करेंगे और ज़्यादा पैसे कमाएंगे और पैसे कमाएंगे, बस मेन बिजनेस की तरह पे वो देख रहे थे इंडिया को, यहाँ पे इनको बिजनेस करना है। However, over the period, their involvement in the political affair of the country increased and influence maximized. अब क्या हुआ, जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा था तो अब वो जो कंट्री की पॉलिटिकल अफेयर थे उसमें बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व होने लगे थे और उनका इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ रहा था इस चीज़। As discussed in the previous chapter, they developed expansionist policies, as a result of which they laid their hand almost over the entire the nation. पहले वाले चैप्टर में हमने डिस्कस किया था कि उन्होंने एक्सपेंशंस की पॉलिसीज़ निकाली थी। तो वो क्या कर रहे थे कि कैसे वो अपने आप को एक्सपेंड करेंगे, इंडिया में जगह जगह वो काबिज़ हो जाएं, इंडिया के ऊपर पूरा कब्जा करें। तो उन्होंने एक्सपेंशन की पॉलिसीज से पूरे हिंदुस्तान में धीरे धीरे कब्जा करना शुरू कर दिया था। This resulted in the need for the administrative setup and hence introduction, introduction of the policies to serve British interest. अब क्या हुआ कि अब जब कब्जा कर रहे हो हिंदुस्तान को धीरे धीरे अपने अंडर में ले रहे हैं, तो अब उसको चलाने के लिए, उसको एडमिनिस्ट्रेशन करने के लिए भी तो उनको एक सेटअप चाहिए होगा कि कैसे उसको आगे और बढ़ाया जाए। इस सेटअप के लिए ही उन्होंने और पॉलिसीज इंट्रोडक्शन कराना चालू कर दिया हिंदुस्तान के अंदर। However, these new these policies never aimed at the welfare of the common masses and rather fulfilled the need of the new rulers. अब ये जो पॉलिसीज जितनी भी ला रहे थे ना, वो आम जनता के हक में नहीं थी, उनके भलाई के लिए नहीं ला रहे थे ये, और ना ही वहाँ के जो रूलर थे या उनके लिए ला रहे थे, ये ला अपने ले रहे थे कैसे अब हिंदुस्तान पे इनको राज करना और हिंदुस्तान को कैसे चलाना है इनको, ये उससे रिलेटेड अलग-अलग पॉलिसीज ला रहे थे।
अब लैंड रेवेन्यू पॉलिसी लाए। लैंड रेवेन्यू पॉलिसी देखते हैं क्या थी। After the grant of Diwani of Bengal, Bihar, Orissa in 1765, the collection of revenue was the major aim of the British India Company. जब इंडिया, जब अंग्रेज़ों को दीवानी राइट्स मिल गई थी, आपने इससे पहले पढ़ा होगा, अंग्रेज़ों को दीवानी राइट्स मिल गए थे बंगाल के, बिहार के, उड़ीसा के। अब उन्हीं ने सोचा कि मेन मकसद है उनका कि रेवेन्यू को कलेक्ट करें, क्योंकि जब राइट्स मिल गए, राइट क्या होता है, ये बेसिकली टैक्स कलेक्ट कर सकते थे अब वहाँ पे, तो ये टैक्स कलेक्ट कर रहे थे लोगों से। तो अब इन्हीं ने देखा तो इनका मेन मकसद अब यही था कि कैसे हम टैक्स को कलेक्ट करें लोगों से या रेवेन्यू जनरेट करें। तो agriculture was the main stay of the economy and hence it has to maximize extraction. Several land revenue experiment were undertaken by the company. अब क्या था कि उस वक्त हिंदुस्तान में मेन जो इकोनॉमी को सपोर्ट दे रहा था वो क्या था, हमारा एग्रीकल्चर। मेन रोल एग्रीकल्चर ही प्ले कर रहा था उस वक्त, क्योंकि खेती किसानी होती थी, उससे अनाज उगता था, वो बिकता था, उससे इकोनॉमी ऊपर की तरफ बढ़ती थी। तो इन्हीं ने भी लैंड ही से रिलेटेड पॉलिसीज़ निकालना चालू कर दी, कैसे हम ज़मीनों पे टैक्स वसूलें लोगों से, जो लोग ज़मीनों के थ्रू कमा रहे हैं, यानी एग्रीकल्चर लैंड जो है उसे कैसे वसूलें। Native officials were in charge for the collection of the revenue. अब क्या करा गया कि वहीं के लोगों को ऑफिशियल बनाया गया जो वहाँ के रहने वाले थे नेटिव, कि वो रेवेन्यू कलेक्ट करेंगे। But the European officer of the company was given charge of the supervision. और जो कंपनी के ऑफिसर थे उनको चार्ज दिया गया कि वो सुपरवाइज करेंगे। These official had no idea about the local situation and were highly corrupt, which led to the complete disorganization of the agrarian economy within a few years. अब क्या था, ये जो ऑफिशियल्स थे इनको कुछ पता नहीं था कि वहाँ पे क्या लोकल सिचुएशन है, और वहाँ पे इतना ज़्यादा करप्शन हो रहा था जिसकी वजह से धीरे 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 वो बर्बाद हो गया पूरा का पूरा, और रेवेन्यू ठीक से कलेक्ट नहीं हो पा रहा था। करप्शन इतना ज़्यादा था कि बीच में जो लोग थे वही पैसे खाए जा रहे थे, तो कंपनी तक टैक्स पहुँच ही नहीं रहा था। और उसके बाद हुआ ये, वहाँ पे एक फेमाइन आ गया। The famine of 1769 to 80 wipe off the one third of the total population. अब जो सूखा पड़ा ना, फेमाइन आया, उसने एक तिहाई पूरी पॉपुलेशन ही को ख़त्म कर दिया। अब इसकी वजह से क्या हुआ, वहाँ पे केओस पैदा हो गया, कन्फ्यूज़न आ गई लोगों के अंदर कि हम सब बर्बाद हो गए, हमारे पास पैसा नहीं बचा, हम लोग एकदम गरीब हो गए। The collection of land revenue जो था was very important as it was the main source of income. और जो लैंड रेवेन्यू था ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था क्योंकि यही मेन सोर्स थी इनकम की, किसकी, ब्रिटिशर्स की, क्योंकि यही वो मेन सोर्स है भाई, हिंदुस्तानी इसी से कमा रहे हैं एग्रीकल्चर से। तो एग्रीकल्चर पर जितना ज़्यादा टैक्स लगाएँगे उतना उनका फ़ायदा होगा। तो एक भाई साहब आए वारन हेस्टिंग, The then governor general came up with a solution. तो उस टाइम पे गवर्नर जनरल थे वारेन हेस्टिंग, वो एक सॉल्यूशन लेके आए। In 1772 he introduce a new system known as the farming system. इन्हीं ने 1772 में एक सिस्टम बनाया और उसको लेके आए, उसका नाम था farming system. His main purpose was to get rid of the Indians from the administrative setup. Main मकसद क्या था कि जो हिंदुस्तानी एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप के अंदर है पहले उनको बाहर करो, उठा के बाहर फेंको, इसका ये था। Under this system European district collector was appointed for the collection of the revenue and the farming rights were given to the highest bidder. इसमें क्या किया गया, जो नेटिव बंदे अपॉइंट किए जा रहे थे, अब क्या था कि यूरोपियन डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर, मतलब अंग्रेज़ों ने अपने बंदे अपॉइंट करे जो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर थे और वो जा जाके लैंड रेवेन्यू वसूलते थे, और फार्मिंग राइट्स उनको देने की बात हुई जो हाईएस्ट बिडर होंगे। मतलब क्या था, अब ज़मीन की बोली लगने लगी थी, ज़मीन की बोली लगेगी, फिर उस पर तुम कोई भी खेती किसानी जो भी क्रॉप उगानी है फिर उगाओ, पहले उस ज़मीन की बोली लगाओ कि इतना तुम हमको टैक्स दोगे, फिर उस पर काम करो। तो ये होने लगा था। लेकिन ये सिस्टम भी फेल हो गया। क्यों? क्योंकि जब फार्मर्स थे वो उस ज़मीन से ज़्यादा से ज़्यादा उगाने लगे, जो बोली लगती थी उस पर डन हो जाता था, लेकिन वो उससे ज़्यादा क्रॉप उगाने लगे थे, तो जिससे कंपनी को लग रहा था कि उसका नुकसान हो रहा है, कि ये ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा एक्सीड कर रहे हैं, एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं और बिड है कम और लैंड जो है ज़्यादा प्रोड्यूस कर रहा है। तो ये सिस्टम पूरी तरह से फेल हो गया था। Due to these drawbacks of the previous system, अब जब ये सिस्टम फेल हो गया तो तीन नए सिस्टम अंग्रेज़ों ने उतारे। तीन नए सिस्टम कौन कौन से थे? The permanent settlement, the Mahalwari system and the Ryotwari system. Permanent settlement system आया, महलवारी सिस्टम आया और आपका रॉयतवारी सिस्टम। ये तीन नए सिस्टम उतारे गए फिर लैंड के लिए। परमानेंट सेटलमेंट सिस्टम में क्या था? The permanent settlement system was introduced by the Lord Cornwallis in 1793। एक बंदा लॉर्ड कॉर्नवालिस था, उसने क्या करा, ये सिस्टम उतारा। <coughs> इस सिस्टम का फायदा क्या हुआ? Regular income, the company under this system decided to fix the land revenue on the permanent basis. इसमें क्या हुआ कि इस सिस्टम से कंपनी को रेगुलर इनकम आना चालू हो गई थी। कंपनी ने एक परमानेंट टैक्स फिक्स कर दिया था एक ज़मीन का, लैंड का, कि इतना तुम्हें टैक्स हमको देना ही देना है। उससे क्या हो रहा था कि उस पर तुम कुछ भी करो, खेती करो, किसानी करो, कुछ करो, तुमने हमको टैक्स दे दिया है और अब कंपनी को उससे एक रेगुलर इनकम जनरेट होने लगी। इन बिहार एंड बंगाल ये था। The revenue was fix permanently and could not be revise later. जो रेवेन्यू था, वो टैक्स जो था वो फिक्स कर दिया गया था परमानेंटली और वो बाद में कभी बदलेगा नहीं।
Since the land revenue was fixed and it was made sure that the revenue collected was the absolute maximum, और वो इस हिसाब से उसको फिक्स किया गया था, अंग्रेज़ों ने इस हिसाब से फिक्स किया था कि जितना भी रेवेन्यू कलेक्ट हो रहा है वो मैक्सिमम है। अगर किसान उसको बहुत ज़्यादा भी इस्तेमाल कर लेगा, बहुत ज़्यादा यूज़ में ले लेगा एग्रीकल्चर लैंड को, लेकिन तब भी किसानों को उतना फ़ायदा नहीं होगा जितना किसको फ़ायदा होगा अंग्रेज़ों को, इतना ज़्यादा वो टैक्स ले रहे थे। Permanent settlement in 1793 was made with zamindar. 1793 में परमानेंट सेटलमेंट किससे किया गया था? ज़मींदार से किया गया था। जो ज़मींदार थे, जिनके पास ज़मीनें होती थी, उनसे किया गया था। All lands in Bihar and Orissa became a part of the zamindari और state and the zamindar has to pay the fix pay the tax fix on. अब ज़मींदार को टैक्स देना था जो उनके ऊपर लगाया जा रहा था। ये परमानेंट सेटलमेंट किया किससे गया था? ज़मींदारों से किया गया था, जिनकी ज़मीन हुआ करती थी और उनको ही ये टैक्स देना पड़ता था। If he paid the tax on time, then he became the owner of the zamindari land, and if he failed to do so, the land was confiscated and auction. अब अगर वो टाइम पे टैक्स दे देता था तो वो उस लैंड का ओनर है, अगर वो टाइम पे टैक्स नहीं दे रहा है तो वो लैंड उससे छीन लिया जाता था और उसकी नीलामी कर दी जाती थी और कोई नए ओनर को बेच दिया जाता था। As a result it was passed on to the new purchaser and who had the ownership right. अब ये क्या होता था, इसकी वजह से क्या होता था, नया ओनर हो जाता था, उसको ओनरशिप राइट मिल जाती थी। The system has its own merits and demerit. अब इसके अलग कुछ मेरिट भी हैं इस सिस्टम के और डीमेरिट्स भी हैं। While the company was at benefit, the peasant suffer the most. अब क्या था इसमें, कंपनी का तो फायदा हो रहा था भैया, टैक्स तो मिल रहा है ज़मींदारों से, सबसे ज़्यादा नुकसान किसका हो रहा था, किसानों का। This new system ensured regular supply of revenue to the company and a new social class of landlord was created. ये जो नया सिस्टम था इसने कंपनी को रेवेन्यू की रेगुलर सप्लाई तो दी और लैंडलॉर्ड का नया क्लास भी पैदा हो गया वहाँ पे, और who were extremely loyal to the British. अब जिनकी ज़मीनें बिकती थी और जो खरीदते थे, जो खरीद लेते थे, अब वो ज़मींदार बन गए, और जो ज़मींदार बनते थे वो ब्रिटिशर्स के बहुत ज़्यादा वफादार होते थे। However the peasant farmer suffered terribly under this new revenue system. अब जो नया रेवेन्यू सिस्टम होता था कि ज़मींदार को टैक्स देना ही देना है, वो किससे वसूलेगा, किसानों से वसूलेगा, तो अब किसान पिस गए थे। The burden of high revenue was borne by the peasant. अब जितना भी रेवेन्यू का बर्डन था किसके ऊपर आ गया, किसानों के ऊपर आ गया, जो खेती कर रहे हैं उसके लैंड पे। अब उसके लैंड पे वो अगर खेती कर रहे हैं, ज़मींदार से कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है टैक्स, तो ज़मींदार को देना देना है, तो अब वो बस काम किससे करवाएगा, ज़्यादा किसानों से करवाएगा, और किसानों को कम देगा, खुद ज़्यादा रखेगा क्योंकि उसको सरकार को भी देना है। सरकार कौन है यहाँ पे, अंग्रेज़ हैं।
They were some time forced to pay the illegal taxes. अब फार्मर्स को कभी कभी ज़बरदस्ती में भी टैक्स ले लेते थे ज़मींदार उनसे, क्योंकि उनको देना है आगे। This system was revise over the year but it has hardly made any difference. हर साल इसको रिवाइज किया जाता था लेकिन इसमें कोई डिफरेंस नहीं आता था इस सिस्टम में। The peasant continue to suffer at the hand of the zamindar. जो किसान थे वो ज़मींदारों के हाथों से बिल्कुल तरह बर्बाद हुए जा रहे थे। ज़मींदार भाई उन पर जुल्म कर रहे हैं क्योंकि ज़मींदार ने उन्हें कॉन्ट्रैक्ट कर रखा है परमानेंट सेटलमेंट का अंग्रेज़ों से कि अगर अंग्रेज़ों को टैक्स नहीं देंगे तो उनकी ज़मीन बिक जाएगी। तो अब वो किस पे अपना रोब दिखाएंगे? अपना रोब दिखाते थे वो लोग बेचारे फार्मर्स पे, किसानों पे। वो किसानों से वसूलते थे, फिर जाके कहाँ देते थे? अंग्रेज़ों को देते थे। इसके बाद नया सिस्टम आया जिसको बोलते हैं रोहतवारी सिस्टम। रोहतवारी का मतलब ये होता है कि रो-, रोहत बोलते हैं किसान को। तो इसमें क्या हुआ, the first Ryotwari experiment was made by the Alexander Read in Bara Mahal in 1792 and was continued by the Thomas Munro in 1801। अब क्या था कि पहला, सबसे पहला ये जो एक्सपेरिमेंट किया था ये अलेक्जेंडर रीड ने करा था। कहाँ करा था? बड़ा महल में किया था 1792 में। फिर इसको आगे किसने बढ़ाया? थॉमस मुनरो ने बढ़ाया। इसमें क्या था, it was introduced in the ceded district of Madras, Bombay presidency. Madras और बॉम्बे की प्रेसिडेंसी की कुछ शहरों में इसको लागू किया गया था। इस सिस्टम में क्या था, in this system instead of zamindar revenue was directly connected from the ryot और the peasant. अब क्या था, परमानेंट सेटलमेंट में किससे लेते थे अंग्रेज पैसा? ज़मींदार से। ज़मींदार फार्मर से लेता था। अब इसमें क्या किया उन्होंने, दिमाग लगाया, हम डायरेक्ट फार्मर से लेंगे, ज़मींदार से नहीं लेंगे। डायरेक्ट फार्मर के पास चले गए और डायरेक्ट टैक्स किससे वसूलेंगे? पीजेंट से वसूलेंगे, यानी किसान से। A revenue settlement was made directly with the farmer who came to be recognized as the owner of the land. Direct किसान से करने लगे जिसको वो लैंड का ओनर समझ के को रिकॉग्नाइज करते थे कि ये लैंड का ओनर है और डायरेक्ट हम इससे बात करेंगे। The revenue to be collected was fix according to the fertility of the land. अब जो लैंड होता था उसका रेवेन्यू फिक्स किया जाता था उस लैंड की फर्टिलिटी को देखते हुए, मतलब कितनी उपजाऊ ज़मीन है, कितनी फर्टाइल है, कितनी, कितना उसमें से कहते हैं कि क्रॉप पैदा होगी, उस हिसाब से उसको फिक्स किया जाता था। This new system brought about a major change in the village economy. अब ये जो सिस्टम था ये इसकी वजह से क्या होता था, गांव की जो इकोनॉमी थी उसके अंदर बहुत ज़्यादा चेंज आने लगे थे। Now land could be brought, bought, sold और mortgage like a saleable quantity. अब ज़मीनों की खरीद फरोख्त होने लगी थी, मतलब आप ज़मीन ख़रीद सकते थे, ज़मीन बेच सकते थे या उसको रख सकते थे, गिरवी रख सकते थे। वो एक सेलेबल कमोडिटी बन गई थी। It had a negative impact on the farmer as they became landless and a new la-, class of zamindar rose who were indifferent to their welfare.
इससे नुकसान किसका हो रहा था? फिर किसान का हो रहा था, क्योंकि जब किसान टैक्स नहीं दे पाएगा तो वो मजबूरी में अपनी ज़मीन को बेचेगा। जब अपनी ज़मीन को बेचेगा तो जो ज़मींदार बैठे हुए हैं वो उसको ख़रीद लेंगे। तो ज़मींदार उसको ख़रीदेंगे तो जो भी वो अब काम होगा वो उसके वेलफेयर में नहीं होगा, उसके हक़ में अच्छा नहीं होगा, तो वो अब बेघर हो जाएगा, उसकी ज़मीन भी चली जाएगी, सरकार को टैक्स भी नहीं दे पाएगा और जो ज़मींदार उधर बैठे हुए हैं वो उस ज़मीन को ख़रीद लेंगे। इसके बाद दूसरा सिस्टम आया, तीसरा, उसको बोलते हैं Mahalwari system. The Mahalwari system of revenue collection was introduced in the part of Madhya Pradesh, Western Uttar Pradesh and Punjab. Under this system, the land was owned by a group of villages known as the Mahal, and the revenue was collected by the headman of the each Mahal, and also the revenue was not fixed and could be changed periodically. Periodically. Mahalwari system का मतलब ये होता था कि क्या होता था कि एक ग्रुप बनता था जिसमें बहुत से गांव आते थे, उन गांव को महल बोला जाता था। जो एक ग्रुप तैयार होता था उसको बोलते थे महल, उसके अंदर बहुत से गांव आते थे। उसका एक हेडमैन चुना जाता था महल का, तो वो हेडमैन ही उस महल का रेवेन्यू को कनेक्ट करता था और वो रेवेन्यू कभी फिक्स नहीं होता था, वो चेंज होता रहता था टाइम के अकॉर्डिंग। और ये कहाँ कहाँ लागू किया था इन लोगों ने, ये वेस्टर्न उत्तर प्रदेश में किया था, पंजाब में किया था और कुछ पार्ट थे मध्य प्रदेश के, वहाँ पे इन्होंने इसको लागू किया था। इसमें क्या था, बहुत से गांव को मिला के एक ग्रुप बना लिया था, उस ग्रुप को बोलते थे महल, और उस महल का एक हेडमैन चुनते थे जो सबसे टैक्स कलेक्ट करके किसके पास लाता था, अंग्रेज़ों के पास। इसके बाद क्या हुआ, इसके बाद अंग्रेज़ों ने तो लैंड रेवेन्यू, लैंड की तो ऐसी की तैसी करी गई, ज़मीन पे टैक्स लगा लगा के ज़मीन को ख़राब किया। इसके बाद वो घुसे कहाँ, ट्रेड और इंडस्ट्री की दुनिया, इंडस्ट्री को भी बर्बाद किया उन्होंने। Before the coming of the British, the India was the largest producer of cotton textile. जब तक ब्रिटिश इंडिया में नहीं आए थे तो इंडिया जो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर था कॉटन टेक्सटाइल का पूरे वर्ल्ड में। This attracted the European trading companies toward the textile industries in India. यही वजह थी कि जो यूरोपियन की ट्रेडिंग कंपनीज थी वो इंडिया की टेक्सटाइल इंडस्ट्री की तरफ आते थे और देखते थे कि इंडिया एक लीडिंग प्रोड्यूसर है कॉटन का, तो वो सोचते थे यहाँ से माल ले जाएंगे और बाहर जाके बेचेंगे तो उनको फ़ायदा होगा। This trade was encouraged by the Mughal emperor as the British sold Indian goods in foreign market at a higher price. उस टाइम पे जो मुगल एम्परर थे उन्होंने इनकरेज करा यूरोपियंस को कि इंडिया में आओ, इंडिया से सामान खरीदो और बाहर जाके उसको हाई प्राइसेस पे बेचो। तो जिससे क्या हो रहा था, इंडिया का ट्रेड बहुत अच्छा चल रहा था। लोग आते थे बाहर से, इंडिया से प्रोडक्ट खरीदते थे और बाहर ले जाके उनको हाई प्राइसेस पे बेचते थे, जिससे इंडिया का भी फायदा होता था। The indigenous industries however suffer badly after the establishment of the British rule and because of their growing monopoly over the trade. अब जब ब्रिटिश का रूल आ गया तो इंडिजीनियस का मतलब होता है जो नेटिव हिंदुस्तान की जो इंडस्ट्रियाँ थी वो बहुत ज़्यादा बर्बाद हो गई।
ब्रिटिश के रूल की वजह से, क्योंकि अब ब्रिटिश ने वहाँ पे मोनोपोली क्रिएट कर दी थी। मोनोपोली मतलब क्या था कि ब्रिटिशर्स इंडिया का माल बाहर बिकने नहीं दे रहे थे। इतने ज़्यादा टैक्सेस लगा दिए थे कि जो हिंदुस्तान में प्रोडक्ट बन रहे थे वो बाहर कोई ख़रीदता नहीं था, और बाहर से प्रोडक्ट इंडिया में ले आते थे अपने बना के, और हिंदुस्तान में ही आके अपने प्रोडक्ट बेचते थे और इंडिया का प्रोडक्ट बिकने नहीं देते थे। After the industrial revolution the export of the Indian almost vanish. Industrial revolution के बाद जो इंडिया का माल बाहर जाता था वो बिल्कुल ज़रा ख़त्म हो गया। On the other hand, the Indian market were open for the British manufacture good and this led to the destruction of the handicraft industries. और उन्होंने क्या करा, जो ब्रिटिश के प्रोडक्ट होते थे, जो ब्रिटिश उसको बनाते थे अपने वहाँ, उसको इंडिया में लाना चालू कर दिया और इंडिया में ला के उसको बेचने लगे। तो हिंदुस्तान की जो हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री थी, जो हाथ से कारीगर थे, वो पूरी तरह बर्बाद हो गए थे। जो इंडिया में खुद के प्रोडक्ट बनते थे वो पूरी तरह बर्बाद हो गए थे क्योंकि वो बिक नहीं रहे थे। बाहर से प्रोडक्ट जो आ रहे हैं वो भी ब्रिटिशर्स के हैं बने हुए, यहाँ आके सस्ते दामों में बिक रहे हैं, और इंडिया के प्रोडक्ट पे इतनी ज़्यादा उन्हें टैक्सेस लगा दी थी कि वो बाहर जाके बिकते नहीं थे। High duties were imposed on Indians good as a result of which their demand in the European market decrease. इतनी ज़्यादा ड्यूटीज़, इतने ज़्यादा टैक्सेस लगा दिए थे कि यूरोपियन मार्केट में उनकी डिमांड ही ख़त्म कर दी थी। तो इंडिया की इकोनॉमी, इंडिया का ट्रेड और इंडस्ट्री को पूरी तरह इन्होंने बर्बाद कर दिया। इसको बर्बाद करने के बाद वो आए कहाँ पे, आपके एजुकेशन सिस्टम की तरफ, इंडिया के education system. Introduction of the modern education. Indigenous Indian education system of pathshalas and madrasas was very flexible in nature. पहले इंडिया में जो एजुकेशन सिस्टम चलता था वो पाठशाला और मदरसा का चलता था और वो एक फ्लेक्सिबल नेचर का होता था। उसमें कोई बुक्स वगैरह नहीं होती थी। Prescribe, there were no prescribe text book and often knowledge was imparted orally by at the house of the teacher. जो टीचर होते थे वो ओरली लोगों को पढ़-, बच्चों को पढ़ाते थे छोटे छोटे अपने अपने घरों पे। Sanskrit, Persian and the mathematics were the most popular subject, but geography and science were not a part of the curriculum. तो संस्कृत, पर्शियन और मैथमेटिक्स उस टाइम पे बहुत ही ज़्यादा कॉमन सब्जेक्ट थे और साइंस और ज्योग्राफी उस टाइम पे कोर्स का हिस्सा नहीं था, इंडिया में वो नहीं पढ़ाया जाता था। It was only after the arrival of the Christian missionaries that the companies began to take interest in the education system of India. अब क्या हुआ, जब क्रिश्चियन मिशनरीज इंडिया में आई तो कंपनी ने एजुकेशन सिस्टम में इंटरेस्ट लेना चालू कर दिया। कंपनी कौन? ईस्ट इंडिया कंपनी यानी अंग्रेज। अब कंपनी ने इन्वॉल्वमेंट चालू कर दिया किसमें, आपका एजुकेशन सिस्टम में इंडिया के। The company involvement was followed by the establishment of the Calcutta Madras Madrasa in 1781, the Sanskrit College at Banaras in 1791 and the Fort William College in Calcutta. अब कंपनी किसमें उतर आई? एजुकेशन सेक्टर में, ईस्ट इंडिया कंपनी उसमें भी घुसी। उसने देखा तो सबसे पहला काम उसने क्या करा, कलकत्ता में एक मदरसा इस्टेब्लिश करा। उसके बाद संस्कृत कॉलेज कहाँ बनाया? बनारस में। फिर फोर्ट विलियम कॉलेज कहाँ बनाया? कलकत्ता में। तो ये चीज़ें उसने करी एजुकेशन सिस्टम के लिए इंडिया में।
The British introduced an education system in country which laid the great emphasis on teaching of the English language and literature and neglected the existence of the Indian vernaculars. अब क्या था कि जब ब्रिटिशर्स ने क्या करा, एजुकेशन सिस्टम जो लाए तो उसमें ज़्यादा एम्फेसिस किस पे करा, इंग्लिश लैंग्वेज पे, इंग्लिश लैंग्वेज को पढ़ाने पे, लिटरेचर को पढ़ाने पे, और जो इंडिया की एग्जिस्टिंग वर्नाकुलर्स यानी इंडिया की एग्जिस्टिंग जो टेक्स्ट बुक्स थी या इंडिया का जो इंडिया में एग्जिस्टिंग पढ़ाई हो रही थी उसको निगलेक्ट करना चालू। इंडिया में कौन कौन सी पढ़ाई हो रही थी, संस्कृत, पर्शियन और आपकी अरेबिक लैंग्वेजेस जो पढ़ाई जा रही थी उन सबको उसने एक कोने में रख दिया और इंग्लिश पे ही ज़्यादा फोकस करने लगे। The popularization of the languages like Sanskrit, Arabic, Persian was left to the individual effort. अब क्या था कि ये जो लैंग्वेज थी अगर कोई सीखना चाहता तो सीखे, उसको करिकुलम से धीरे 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 हटाना चालू कर दिया था और इंग्लिश लैंग्वेज पे ही उनका मेन फोकस था। Modern education was based on logic and the scientific research rather than on faith and ritualism. अब जो मॉडर्न एजुकेशन थी वो साइंटिफिक रिसर्च पे ज़्यादा बिलीव करती थी, साइंटिफिक मेथड पे ज़्यादा बिलीव करती थी, इससे ज़्यादा इस ये रिचुअलिज्म और फेथ पे भरोसा नहीं करते थे, वो लोग साइंटिफिक वे में बात करते थे। The British passed the Charter Act of 1830, which was supposed to sanction a sum of 1 lakh rupee for the educational purpose every year. Britishers ने एक चार्टर एक्ट आया 1830 में, उन्हीं ने ये कहा कि हम लोग हर साल 1 लाख रुपए इंडिया में लगाएंगे, किस पे, एजुकेशन सिस्टम, इंडिया के एजुकेशन सिस्टम को अच्छा करने के लिए। On this there was a deadlock between two groups, the Orientalist and the Anglicist, Anglicist over the promotion of the classical and the regional language and the western language. और इसी के बीच दो ग्रुप बन गए तो उन दोनों में टकराव होने लगा। लोग कहने लगे कि वेस्टर्न एजुकेशन को कौन सी भाषा में पढ़ाया जाएगा, या क्लासिकल या रीजनल लैंग्वेज पढ़ाया जाएगा या वेस्टर्न एजुकेशन में पढ़ाया जाएगा। तो एक ग्रुप था जो कह रहा था क्लासिकल और रीजनल लैंग्वेज में पढ़ाया जाए, एक ग्रुप था जो कह रहा था वेस्टर्न, वेस्टर्न में इंग्लिश में पढ़ाया जाए। तो आखिरी में एंड में क्या हुआ कि वेस्टर्न एजुकेशन का मीडियम क्या बना, English. This came to an end in 1835 when the English came to be used as the medium to promote the Western education. तो वेस्टर्न एजुकेशन को प्रमोट करने के लिए जो मीडियम बना वो क्या बना, इंग्लिश बना 1835 में। Wood Dispatch 1854। Under the Wood Dispatch name after Sir Charles Wood. Wood Dispatch था एक, इसमें क्या था, इसमें स्कूल और कॉलेजेस इन लोगों ने बनाए और स्कूल और कॉलेजेस को बनाया गया और कंपलसरी करी गई एजुकेशन को, तो उसको वुड डिस्पैच के नाम से जानते हैं। किसके नाम पे पड़ता है वो, एक स-, एक सर चार्ल्स वुड से, उनके नाम पे वुड डिस्पैच बोला जाता है उसको। President of the board of control थे एजुकेशन डिपार्टमेंट के।
President of the Board of Control Education Department and Educational Institution from primary up to university level. तो प्राइमरी से लेकर यूनिवर्सिटी लेवल के वो आपके प्रेसिडेंट थे Board of Control of Education Department के। इन्हीं ने क्या किया, इन्हीं ने कहा कि एजुकेशन को कंपलसरी किया जाए। Was made compulsory in each district. As a result of this universities were set up in Mumbai. इसकी वजह से क्या किया, अलग अलग यूनिवर्सिटीज सेटअप करी गई मुंबई में, चेन्नई में और कोलकाता में इन 1857। तो एजुकेशन को बहुत ज़्यादा इन्होंने प्रमोट करा। The new changes in the education system were meant to produce English speaking clerk to work for much lower wages than the British officials. अब एजुकेशन क्यों प्रमोट कर रहे थे, इसमें भी इनका ही फ़ायदा था। ये चाहते थे कि हम लोग अंग्रेज़ी बोलने वाले क्लर्क खड़े कर दें जो हमारे लिए काम करें और हम उनको कम सैलरी दें। जो हमें हाई सैलरी ब्रिटिश ऑफिसर को देना पड़ रही है तो वो हम इंडियंस को रखेंगे अपने वहाँ काम पे और उनको कम सैलरी देंगे। It benefited only the urban middle class who were appointed at the lower administrative post. इससे फ़ायदा तो जो शहर में रहने वाले मिडिल क्लास बंदे थे उनको फ़ायदा हुआ, उन्होंने भाई कम सैलरी पे काम करना चालू कर दिया तो उनको फ़ायदा हुआ। However the villages remain aloof from the educational system. और जो गाँव थे, बड़े गाँव थे, तो वो एजुकेशन सिस्टम से परे रह गए, उनको समझ ही में नहीं आया क्या हो रहा है। तो majority of Indian population remain illiterate. जो ज़्यादा से ज़्यादा इंडिया की पॉपुलेशन थी वो इलिटरेट ही रही, पढ़ाई पे उसका इतना ध्यान ही नहीं गया, क्योंकि इन लोगों का मेन मकसद जो था पढ़ाई कराने का कि क्लर्क खड़े करेंगे अपने काम के लिए, इंग्लिश बोलने वाले बंदे जो हम लोग के लिए काम करेंगे अंग्रेज़ों के लिए, और उनको कम सैलरी देंगे। तो ये तो वही हुआ कि लोअर मिडिल क्लास जो बंदे थे उन्हीं ने पढ़ाई लिख कर ही करके नौकरी करना चालू कर दिया था। लेकिन विलेजेस में जो लोग खेती किसानी करते थे वो तो नौकरी करते नहीं थे, तो उनका नौकरी से कोई लेना देना था तो वो पढ़ाई से महरूम ही रह गए, और इसीलिए इंडिया की ज़्यादातर आबादी इलिटरेट रह गई। Nevertheless, this also had some positive impacts, such as Indians became aware of the modern Western political ideas of the nationalism, democracy, liberty, equality. लेकिन इससे एक फ़ायदा तो हो गया, जब एजुकेशन कहीं पे दी जाती तो लोगों के दिमाग खुलने लगते हैं। तो लोगों के जब दिमाग खुले तो लोगों को समझ में आया कि बाहर वेस्टर्न के क्या-क्या पॉलिटिकल आइडियाज़ हैं, कैसे कैसे नेशनलिज्म बिल्डअप होता है, डेमोक्रेसी, लिबर्टी और इक्वालिटी की बात करने लगे लोग। तो यही जो आइडियाज़ इन लोगों ने सीखे थे इस वक्त पढ़ाई कर करके, यही आइडियाज़ इनके काम आए आगे। जब इन्हीं ने अंग्रेज़ों के खिलाफ फ्रीडम का स्ट्रगल करा था तो उस फ्रीडम स्ट्रगल में ये आइडियाज़ ही काम आए थे जो इन्हीं ने बाहर की लिटरेचर पढ़ी थी ना, यूरोपियन लिटरेचर और European struggle for freedom, democracy क्या होती है, लिबर्टी क्या होती है, इक्वालिटी क्या होती है, इन सब के बारे में जब इन्हीं ने पढ़ा तो यही आइडियाज़ ये लेके अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़े। जब इंडिया का फ्रीडम कराने की बात आई थी, जब स्ट्रगल फॉर फ्रीडम हुआ था, तो यही आइडियाज़ इनके काम आए थे। Did you know some educated Indians like Raja Ram Mohan Roy also advocated the study of the Western knowledge as they believed that the traditional education has bred superstition, fear and authoritarianism.
Authoritarianism among the masses, authoritarianism among the masses. Raja Ram Mohan Roy थे आपके एक, उन्हीं ने भी इसको सपोर्ट करा वेस्टर्न एजुकेशन को। क्यों सपोर्ट करा? उनको लगता था कि जो इंडिया का एजुकेशन सिस्टम है वो बहुत ज़्यादा सुपरस्टिशन है, बहुत ज़्यादा डर है उसके अंदर। क्या सुपरस्टिशन का मतलब क्या है हिंदी में, क्या कहते हैं सुपरस्टिशन को? क्या वर्ड था हिंदी में, क्या कहते हैं? चलिए सुपरस्टिशन समझ में आपको आ रहा होगा। वहम मतलब जो होता है लोगों को, या किसी भी चीज़ से बिलीव कर लेते हैं, पुराने रिचुअल्स जो होते हैं उस पर भरोसा करते हैं कि अगर ये करोगे तो ऐसा हो जाएगा वरना ऐसा नहीं। बिल्ली रास्ता काट दे लोग कहते हैं ना काम ख़राब हो जाएगा, तो ये सुपरस्टिशन ही है। तो वो ये मानते थे, इसलिए उन्होंने एजुकेशन, वेस्टर्न एजुकेशन सिस्टम को बहुत सपोर्ट करा, क्योंकि वो साइंटिफिक चीज़ों पे बात करती थी और साइंस रिलेटेड बात करती थी। Thoughts, what were the main reason behind the introduction of the new land revenue policies of the British? आपको कमेंट करके बताइएगा कि मेन रीज़न क्या था कि लैंड रेवेन्यू पॉलिसीज क्यों लाए थे ब्रिटिशर्स। रैयत किसको कहते हैं? मैंने आपको बताया था, किसानों कहते हैं, पीजेंट कहते थे। महल अ ग्रुप ऑफ विलेजर्स होता है। इंडिजीनियस यानी नेटिव, जो लोग वहाँ के रहने वाले हैं नेटिव उनको बोलते हैं। Curriculum the subject comprising a course of the study. Curriculum का मतलब क्या होता है? वो सब्जेक्ट जो कोर्स में हो उसको बोलते हैं करिकुलम। क्विक रिकैप है, यहाँ पे तीन पॉइंट दिए हुए हैं। The British expansion in India resulted in need for introduction policy for their interest. British ने क्या करा था, जो भी पॉलिसीज ला रहे थे अपने इंटरेस्ट के लिए ला रहे थे, क्योंकि वो एक्सपैंड हो रहे थे धीरे धीरे। जब वो एक्सपैंड हो रहे थे, हिंदुस्तान पे कब्जा कर रहे थे, तो हिंदुस्तान को चलाने के लिए उनको एडमिनिस्ट्रेशन भी तो चाहिए होगा, कैसे चलाएंगे। The company introduce three new revenue collection system, namely the permanent settlement, Mahalwari settlement and the Ryotwari settlement. The British also introduce reform in the economic and the educational. तो रिफॉर्म्स मतलब लाए थे, मतलब इकोनॉमिक में भी उन्होंने रिफॉर्म्स लाए, इकोनॉमिक को भी चेंज करा और एजुकेशन सिस्टम को भी इंडिया के चेंज किया था। तो एजुकेशन का रिफॉर्म तो बाद में काम आया ही लोगों के, जब लोगों ने आइडिया देखे कि वेस्टर्न में लोग कैसे कर रहे हैं, तो उसी तरह उन्होंने भी आइडिया अपने अंदर लाए और अंग्रेज़ों को हिंदुस्तान से भगाने में आगे चल के वो कामयाबी भी मिली थी। I hope तो आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें, जिससे अभी कोई भी वीडियोस मिस ना हो। Thanks for watching.